नमस्कार दोस्तों, cgpakwan में आप सभी का स्वागत है। तो फ्रेंड्स देखिए, हमने यहाँ पे लिया है एक तेल का डब्बा है, ये खाली वाला है, ये मैं इसे अच्छे से साफ़ कर लिया है अंदर से भी। तो इस तरह के, के तेल के डब्बे तो हमारे घर में होते हैं, तो हम लोग इसे कबाड़ समझ के फेंक देते हैं। तो आज हम इसी का यूज़ करके किचन के लिए बहुत ही यूज़फुल चीज़ बनाएंगे। जो चीज़ हम बाज़ार से महंगे दामों में ख़रीद के लाते हैं वो आज हम इस डब्बे से घर पर ही बनाएंगे। फ्रेंड, बहुत ही यूज़फुल चीज़ बनने वाली है जो हमारे किचन में बहुत ही काम आने वाली है। तो आज हम इसी डब्बे से बनाएंगे। तो इसके लिए मैं यहाँ पे डब्बे को इस तरीके से इसमें निशान लगा देती हूँ पेंसिल की मदद से। देखिए, इसके पीछे साइड भी इसी तरीके से लगा देंगे। तो इस तरीके से हमें लगा देना है। तो इधर भी लगा देते हैं इस तरीके से। तो देखिए, हमने निशान लगा दिए इसमें। और यहाँ पर हमने चाकू को गर्म करके ला लिया है और चाकू से इसे काट लेंगे इस तरीके से। आप चाहे तो कटर से भी काट सकते हैं, मेरे पास कटर नहीं है तो मैं चाकू को गर्म करके इस तरीके से काट रही हूँ। देखिए, तो जहाँ जहाँ निशान लगाए हैं वहाँ वहाँ इसको काट लेते हैं। तो इसे सावधानी पूर्वक काटिएगा। तो देखिए, हमने इस तरीके से काट लिए हैं। यहाँ पर देखिए फ्रेंड, निशान लगाए हैं जहाँ पर, तो उसको भी आप इस तरीके से काट के अलग कर सकते हैं। पर मैं इसे पकड़ने के लिए थोड़ा सा इसमें हैंडल थोड़ा सा इसमें बचा रही हूँ, इसलिए मैं थोड़ा सा दूर से काट रही हूँ। देखिए इस तरीके से इसके। तो यहाँ पर देखिए हमने काट लिया है इस तरीके से। और यहाँ पर देखिए जो निशान लगे हैं ना, वहाँ को आप इस हैंडल को पूरा इसे निकाल सकते हैं अगर निकालना चाहते हैं तो। तो मैं इसे निकाल नहीं रही हूँ, मैं ऐसे ही थोड़ा सा इसमें पकड़ने के लिए इसमें छोड़ दी हूँ। थोड़ा सा इसको सीधा कर लेंगे। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, हमने इस तरीके से इस डब्बे को काट लिया है। और काटने के बाद में देखिए जे एक साइड में देखिए एक साइड में मैं इस तरीके से चाकू की मदद से इसमें छेद कर रही हूँ। देखिए डब्बे के एक एक साइड में कील से हो या फिर चाकू से भी हो, आप इसमें छेद कर दें। देखिए एक साइड में हमने छेद कर लिए हैं इस तरीके से।
अब इसके बाद में फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए जो काटने के बाद थोड़ा सा नुकीला रहता है ना, उसको मैं इस, इसके ऊपर मैं नेल पॉलिश लगा दे रही हूँ। देखिए इस तरीके से आप चाहे तो टेप वगैरह भी चिपका के इसमें लगा सकते हैं, पर मेरे पास अभी टेप नहीं है तो मैं इसे नेल पॉलिश को लगा रही हूँ इसके ऊपर इस तरीके से, जिससे कि ये हाथों में ना आए। तो इसके चारों ओर मैं इस तरीके से नेल पॉलिश लगा दूँगी। कलरफुल टेप रहता है उसको भी आप इसमें चिपका सकते हैं। तो देखिए हमने इस तरीके से नेल पॉलिश लगा दिए हैं। इसको थोड़ा सा सुखा लेंगे और इसके बाद में फ्रेंड्स मैं इसमें यहाँ पे मैंने दूसरा कलर का भी नेल पॉलिश और लिया है, उसको मैं इसके जो नेल पॉलिश लगा है उसके किनारे में थोड़ा सा लगा देती हूँ इस तरीके से, जिससे कि इसमें अच्छे से इसका लुक आए। तो देखिए इस तरीके से आप चाहे तो कलर वगैरह लगाना चाहते तो कलर भी लगा सकते हैं, पेंट वगैरह करना चाहते हैं तो। तो मैं इस नेल पॉलिश से इसके किनारों में थोड़ा थोड़ा इसमें लगा देती हूँ, चारों किनारों में। तो देखिए हमने इस तरीके से नेल पेंट लगा लिए हैं और उसको सुखा भी लिए हैं। तो चलिए इसे यूज़ करके देखते हैं फ्रेंड्स। तो देखिए हमने इसमें चावल डाल दिए हैं। आप इसे चावल दाल धोने के लिए इसका यूज़ कर सकते हैं फ्रेंड्स। जो भी आप जो ऑनलाइन हम इसे में ख़रीदते हैं तो हमें बहुत ही महंगा पड़ता है। तो इस तरीके से आप इस डब्बे का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो देखिए इससे पानी आसानी से निकल जाते हैं। पोहे वगैरह जब धोते हैं, चावल वगैरह जो हाथ से ऐसे करते हैं ना, तो कई बार हमारे चावल है दाल है फेंका जाता है। तो इस तरीके से यूज़ करके आप यूज़ इसका यूज़ कर सकते हैं, जिससे कि चावल वगैरह दाल वगैरह है जो बाहर नहीं जाएगा। अगर वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगा हो फ्रेंड तो प्लीज़ लाइक कर देना और चैनल में आए हो तो चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना। तो इसका डब्बे का ऊपर वाला हिस्सा और बचा था फ्रेंड, तो मैं इसे इस तरीके से काट के अलग कर ली हूँ। तो चलिए भी इसका भी यूज़ कर लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए चावल है, दाल वगैरह है, आटे वगैरह निकालने के लिए इसका यूज़ कर सकते हैं। बहुत ही यूज़फुल है। धन्यवाद दोस्तों वीडियो में।